हाई बच्चे लोग, कैसे हो आप सभी लोग, उमीद करता हूँ, आप सभी लोग अच्छे होंगे, दोस्तो मेरा नाम है राहूल जेस्वाल और आपका स्वागत है हमारे इस बहतरिन यूटूब चैनल जे आर जूनियर्स में, तो जैसे कि आप जानते हैं दोस्तो ये special चैनल से बच्चों के लिए बनाया गया है, जिसमें आप सभी के लिए, जितने भी होस तके important contents हम बनाएंगे, और आप सभी को पढ़ाने की कोशिश करेंगे, जैसे कि आप जानते हैं कि छोटे बच्चों के लिए हमने ये चैनल बनाया है, लेकिन बड़े बच्चों का हमारा एक चैनल जिसका नाम है JR Tutorials जो कि आप देख पा रहे होंगे, जिसमें लगभग 1 million subscribers complete हो गए है, मतलब 10 लाग बच्चे महराश्चा से हमें देखते हैं और पढ़ाई करते हैं, और अच्छे-च्छे marks exam में लेकर आते हैं, तो प्लीज अपने parents को बताईए, अपने दोस्तों क को मुम्किन करके दिखा सकते हो, तो आप लोग प्लीज शेयर कीजे का आपने दोस्तों के साथ, रिलेटिवस के साथ, ठीक है, और बाकिये बच्चे लोग आप सभी भी अपने दोस्तों को अपने मुझे बता सकते हो, कि JR Junior से वो पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है, और बड़ और इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे, कि half को कैसे लिखा जाता है, quarter को कैसे लिखा जाता है, three quarter का मतलब क्या होता है, one and quarter का मतलब क्या होता है, इसको हम decimal fraction में, decimal form में कैसे लिख सकते हैं, ये सभी चीज आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे, और साथ ही में एक problem सेट है उसको भी solve करेंगे और इसके questions को solve करेंगे जो कि आप practice कर लेना अच्छी तरीके से आपके exams में वही question आते हैं ठीक है चले शुरुबात करते हैं अच्छी तरीके से तो ध्यान देना देखो सबसे पहले हम बात करेंगे कि actual में यह जितने भी चीज़े आप देख पारे अगर यह 2 है ना नीचे मुझे 100 बनाना है ठीक है या फिर मैं बात करूँ 10 बनाना है तो मैं क्या करूँगा उपर 5 से multiply करूँगा नीचे भी 5 से multiply करूँगा यह simplification बोलते है तो यह क्या हो जाएगा नीचे 5 हो जाएगा उपर 5 हो जाएगा नीचे 10 हो जागा तो 5 by 10 का मतल को हाफ को हम लोग क्या लिख सकते हैं इसकोwest पड़ चुकर अब इसको मुझे 10 या फिर 2 बनेगा नी तो नीचे 25 से multiply किया, तो उपर भी 25 से multiply करना पड़ेगा, तो यह हो जाएगा 25 upon 425 दा होता है 100, तो यह हो जाएगा 25 upon 100, तो यह हो जाएगा 0.25, यह बन क्या क्या है, 0.25, यानि कि एक quarter को अगर मुझे decimal point में लिखना है, तो मैं लिखूंगा 0.25, समझा, यह आपको याद पड़ेगा, ठीक है, वैसे तीसरा चीज हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पर quarter हो गया, अब पढ़ेंगे हम लोग 3 quarter, 3 quarter क्या होता है, अब देखो इसको, तो 3 quarter का मतलब होता है 3 by 4, यह आप जानते हूँ, 3 quarter का मतलब 3 by 4 होता है, तो अगर मुझे इसको वापस से नीचे 100 बना है, तो यह हो जाएगा, 0.75, मतलब 3 quarter को हम लोग decimal point में कैसे लिखेंगे, 0.75, ठीक है, समझा, और एक, और एक चीज होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं, 3 quarter हो गया, अब होता है दोस्तो, 1 and quarter, 1 and quarter, इसको कैसे लिखेंगे, देखो, 1 and a quarter, ठीक है, तो 1 and quarter को सब से पहले, 1 औ और quarter मतलब 1 by 4, तो 1 और 1 by 4, तो मुझे एक चीज पता है, कि 1 का मतलब तो 1 ही होगा, और 1 by 4 का मतलब क्या होता है, 1 by 4 का मतलब होता है, 1 by 4 का मतलब होता है, 0.25, मतलब यह हो जाएगा, 0 इसके साथ add हो जाएगा, 1 plus 0 is 1 only, तो 0.25 मतलब 1.25 बन जाएगा, तो हमेशा याद कि 1 and a quarter आया, तो उसका मतलब है 1.25, ठीक है, वैसे और भी बहुत सार चीज है, जोगो देख लेते हैं फटा-फट से, उसका प्रॉब्लम सेट कराएंगे सिरा, ठीक है, एक और होता है, जिसको हम लग बोलते है, क्या बोलेंगे, 3 quarter हो गया, 1 and a half, ठीक है, 1 and a half, मतलब 1 है और एक आधा भी है, मतलब 1 है और आधा भी है, तो 1 and a half, यानि 1 का मतलब तो 1 ही रहेगा, half का मतलब 0.5 होता है, मतलब 1 plus 0.5 is 1.5, तो यह हो जाएगा 1.5, मतलब 1 and a half को कैसे लिख सकते हैं हम लोग, 1.5, 1 and a half मतलब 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 1 तो 1 के अलावा, यह 1 यहाँ पे लिखा है, 1 के अलावा कोई भी नंबर हो सकता है, तो कोई टेंशन की बात नहीं है, तो 1 and 3 quarter मतलब 1 और 3 quarter मतलब 3 by 4, तो 1 का मतलब 1 ही रहेगा, 3 by 4 का मतलब 0.75 होता है, मतलब 1.75 बन गया है, तो यह हो जाएगा 1.75, समझ में आया, तो ऐसे क हम लोग करने बारे हैं, solve, ध्यान से देखना बच्चे लोग, चलो, सबसे पहले हम लोग इसको solve करेंगे, 2 and a half, मतलब 2 होगा, और आदा होगा, 2 on by 2, तो 2 को तो हम लोग 2 लिखेंगे, लेकिन half को मैं कैसे लिखूंगा, 0.5, तो यह हो जाएगा, 2 plus 0.5, यानि हो जाएगा 2.5, आगया answer, मतलब 2 and a half का मतलब, धाई, धाई मतलब 2.5, हो गया, दूसरा question, देखो, क्या बोल रहा है, 2 and a quarter, तो मतलब 2 और quarter मतलब 1 by 4, 2 को लिखेंगे, 1 by 4 को हम लोग लिखते हैं, plus बीच में इसके लिखना है, क्योंकि इसके बीच में actually plus होता है, लिखते नहीं है, ब 2 and 3 quarter, 2 and 3 quarter मतलब क्या होता है, 2, 3 quarter का मतलब होता है, 3 by 4, ठीके, तो इसको कैसे लिखेंगे, 2 plus 3 by 4 का मतलब होता है, 0.75, तो यह हो जाएगा आपका 2.75, यह हो गया, 2 and 3 quarter, कितना easy है, 10 and a half, मतलब 10 लिखने हैं आपको, 10 हो गया, and a half, हाफ मतलब 1 by 2, तो यह हो जाएगा 10 plus 1 by 2 का मतलब क्या होता है, 0.5, तो 10 plus 0.5, जो कि हो जाएगा 10.5, खतम, clear, कितना simple था, clear हो गया, अब चलते हैं, एक और 3 बच्चे हुए, इसको फटा फट से complete गरते हो, पूरा का problem state आपका खतम हो जाएगा, 14 and 3 quarter, तो 14 और साप में 3 quarter मतलब 3 by 4, तो इसको कैसे लिखेंगे, 14 plus 3 by 4 मतलब 0.75 होता है, तो लिख दो, तो यह हो जाएगा, 14.75, आगया answer, खतम, कितना simple है, 6 and a quarter, तो 6 लिखना है आपको, अब से पहले 6 लिखना है, और quarter का मतलब होता है, 1 by 4, यानि कि 6 plus 1 by 4 को कैसे लिखते ह है, 0.25 लिखते हैं, यह सब बता चुका हूँ अल्रेडी, तो यह हो जाएगा 6.25, खतम, clear, last question, देखो ध्यान से, 28 and half, तो 28 और half मतलब 1 by 2, तो यह हो जाएगा 28 plus half मतलब होता है, 0.5, तो यह हो जाएगा 28.5, कितना simple है, है कि नहीं दोस्तो, clear, बहुत अच्छी तरीके से सम मतलब इस से जदा simple problem set के questions को होई नहीं सकते है, और यह आपने बिल्कुल आसानी से solve कर दिया, और इसे के साथ हमारा यह जो वीडियो है, यह भी समात होता है, क्योंकि आज हमने यह पूरा complete करा दिया, आप छोटे मोटे चीजे बचे हैं इस chapter में, तो एक और lecture बन जाएगा और अपने दोस्तों को share करना, यूटूब का link share करना, यह वीडियो का link share करना, सभी लोग देख सकेंगे यूटूब पे, ठीक है, चलो, फिर आज के लिए इतना ही वीडियो पसंद आया होगा, तो like कर देना, share करना अपने दोस्तों के साथ, और पहली बार आयो चैनल पे, तो चैनल को नीचे subscribe भी कर देना, ठीक है दोस्तों, तो जल्दी मिलेंगे हमारे एक और वीडियो में तब तक के लिए, thank you and goodbye.